यहाँ पर दोस्तो मैंने अपने CPU को कर लिया है open और यहाँ पर मैं आपको चीज दिखाता हूँ सबसे पहले तो देखिए आप लोगों को यहाँ पर power supply रखा हुआ मिल जाएगा यह दोस्तो मैंने motherboard के पास में ऐसे ही रखा है यहाँ पर fitting नहीं करी हुई है इसका एक reason है दोस्तो इसके जो cable है वो काफी सोटे है और यह दोस्तो normal power supply है हमारे पास दोस्तो इसका जो power supply था वो खराब हो गया तो मैं दुकान पर गया दुकान वाला मेरा दोस्ता तो उसने मु connector आप देख सकते हो pin connector यह चार पिन का है और हमारे motherboard में लगता है आठ पिन का connector आप लोग देख सकते हो यह दूस्तो जो motherboard है यह गिगावाइड का GA320M S2H motherboard इसमें आठ पिन का connector लगता है लेकिन यह केवल चार पिन का और इसके लावा दूसरा कोई है यह नहीं केवल एक ही पिन इसमें दी गई है तो मैंने connect कैसे किया वो मैं आपको बताता हूँ पहले तो दूस्तों मैं भी वह समदलों की सोच में पढ़ गा था कि कैसे करूं फर्स टाम दूस्तों मेरे साथ ऐसा हुआ था तो फिर मैंने थोड़ी सी research करी motherboard का user manual देखा फिर मुझे बता चला कि क् आप लोग इसका user manual देखिए आप लोग screen पर देख सकते हो यहां पर दूस्तों हमारे पास जो motherboard है इसकी जो starting होती है one की वो उपर से start होता है उपर जो दी गही है यहां से start होता है one two three four और नीचे से five six seven eight काफी सारे motherboard में दूस्तों क्या होता है कि starting होती है नीचे से one two three four five six seven eight तो यहां पर दूस्तों क्या करना है कि मैंने जो यह अपना केबल है वो मैं आपको बता दा हूं यह जो आप लोग देख रहे हो यहां पर दूस्तों इसका लोग वाई साइट में लगा हुआ है तो मैंने क्या करा इसको motherboard का यह जो लोग वाला है इसको connect करते हुए three four और seven seven eight में दूस्तों मैंने इसको लगा दिया आप लोगों कुदों user menu देखना है कौफी सारे motherboard में दूस्तों ultra होता है vi принести स्टार्टिंग होती है और का विए सब कराद में यहां से और और यहां से सटार्टिंग रख़ती तो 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 सब बढ़ा को यहां पर दोस्तों लगा दांगो तो फाइनल दो लग चुका है कुछ इस री की से मैंने लगा दिया है इसमें तो दो नowski नहीं रहा था। कि इसमें सभी से लग रहा था लेकिन में कन्फर्म करा सब कुछ फिर मैंने इधर लगाया तो फिर स्टार्ट हो गया